मन्जिल उन्ही को मिलती है जिनके सपनों में होती है जान पंक से कुछ होता नहीं होसलों से उडान होती है हेलो दोस्तों कैसे बाप साहब I hope अच्छे हो आधम करेंगे exercise 1.2 का question number 6 question number 6 है explain 7 into 11 into 13 plus 13 and 7 into 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1 plus 5 are composite numbers तो हमारो solution होगा given हम पहले यह वाला part करेंगे तो नमबर लिखने 7 into 11 into 13 plus 13 यह हमको दिया हुआ है इसमें इस दो बार 13 and 13 कमान ले लेते हैं 13 बाहर आजाएगा प्रैकेट में 7 into 11 plus 1 यह हो जाएगा तो इसके बाद हमारा आएगा 13 770 77 होता है 77 plus 178 होता है यह हो जाएगा 78 को लिख सकते 13 into 6 और 6 को लिख सकते लिख सकते हैं तो हमारा आजाएगा 13 into 2 into 13 into 3 यह हो जाएगा तो हम लिखते हैं तो दा गीवेन नंबर is a composite composite number as it has it has more than more than two factors यह हो गया हमारा first number का आते हैं second number पे now we have we have kya number 7 into 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1 plus 5 यह हमारा नंबर है अब हम इसमें दो बार 5 आज दिख रहा हैं हमको 5 हम कॉमा ले लेंगे तो 5 बाहरा आज दिख रहा हैं हमको 5 हम कॉमा ले लेंगे ब्रेकेट में 7 into 6 into 4 5 बाहर आगे तो 1 हमारा हो जाएगा 4 into 3 into 2 into 1 plus 1 यह हो जाएगा तो यह 5 हमारा बाहर हो जाएगा तो यह आएगा 1008 प्लस 1 तो हमारा जाएगा 5 into 1009 यह हमारा नमबर हो जाएगा अब हम लिखते हैं सो दो गीवें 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 नमबर is a composite composite number as अब्सक्राइब यह चाहिए यह चाहिए है मूर दैन इंट को नीच नीच फैक्टर थो दोस्तों अभी तक हमने क्या किया हमको यह नमबर था हम इसमें सी थर्डीन को बहर ही निकाल लिए फिर हम इसको प्राइन फैक्टर के फार में लिख के इसको निकर लिया फिर सेकेंड में भी हमने ही किया तो यह था हमारा क्वेशन नंबर सिक्स सोल्यूशन पढाई करते रहें और दा वेरी बेस्ट